देखिए फ्रेंड्स, इस कैप को बनाने के लिए सबसे पहले हमने एक चौकोर पट्टी लेनी है। इस पट्टी की लंबाई चौड़ाई एकदम बराबर है। आठ इंच की इसकी लंबाई है तो आठ इंच की इसकी चौड़ाई भी है। <clears throat> इसको प्लेन आपने बनाना है। यहाँ पे देखिए, चलिए हम आप लोग को नाप के दिखाते हैं। सिंगल कलर में भी इसको बनाना है सिर्फ। और यहाँ पे देखिए आठ इंच की इसकी चौड़ाई है। इसको मैंने पैंतालीस फंदे से नौ नंबर की सिलाई से बनाया हुआ है। देखिए इधर भी और इधर भी देखिए चौड़ाई भी इसकी आठ इंच है और लंबाई भी आठ इंच है। तो इसको फ्रेंड्स मैंने न्यू बॉर्न बेबी से लेके वन ईयर के बच्चे के लिए बनाया हुआ है। इसको बेबी गर्ल baby boy दोनों लगा सकते हैं। बहुत ही अच्छा लगेगा बनने के बाद। और बिल्कुल सिंपल है, दोनों साइड से उल्टा उल्टा बनाकर मैंने पैंतालीस फंदे से इसको शुरू करके फिर इसको बनाया है। ये देखिए एक बार और आप देख लीजिए आप लोग कि इसकी लंबाई चौड़ाई आठ इंच है। तो अगर आप लोग और बड़ा बनाना चाहते हैं तो फंदे बढ़ा के और इसकी लंबाई चौड़ाई भी बढ़ा सकते हैं। अब सिंपल से क्या करना है फ्रेंड्स, देखिए मैंने यहाँ पे धागे छोड़े हुए हैं तो ये तिकोना साइड जिस साइड है उस साइड से आपने इसको ढाई इंच मोड़ना है। आप इसको इंची टेप से नाप के भी फोल्ड कर सकते हैं। इंची टेप से नापने के बाद फोल्ड करने से क्या होता है, एकदम बराबर इसका रहेगा, तो आप लोग को सही रहेगा नापने में। तो देखिए यहाँ पे हमने इसको ढाई इंच मोड़ लिया है। अब इस साइड से भी हम देखिए ध्यान से देखिएगा, चलिए नाप के दिखा देते हैं। ये देखिए ढाई इंच है इसका, हाँ हमने सिर्फ ढाई इंच ही मोड़ना है। इसको बीच से फोल्ड किया और ये साइड से हम फोल्ड करेंगे। ये देखिए हमने धागे में सुई को डाल लिया, सुई को धागे में डाल दिया और इस साइड से भी हमने ऐसे फोल्ड करना है। देखिए फिर हमने अभी एक साइड से इसकी सिलाई करनी है। फिर से आप लोग एक बार देख लीजिए कि कैसे इसकी हमने सिलाई करनी, कैसे आपने इसको फोल्ड करना है। बिल्कुल सिंपल है, सिर्फ सिलाई में आप लोग को थोड़ा सा ध्यान देना होगा। ये देखिए हमने फोल्ड कर लिया दोनों। अब चलिए हम एक साइड से इसकी सिलाई कर लेते हैं। नॉर्मल सिलाई करना है, आप चाहें तो इसको उल्टे साइड से सिलें या सीधे साइड से, दोनों साइड से इसको रख सकते हैं, लेकिन मैं इसको उल्टे साइड से सिल रही हूँ। इसको पलट लूँगी फिर ये सीधा हो जाएगा। ये देखिए दोनों पार्ट को हम साइड साइड के चैन को लेते हुए सिलेंगे। नॉर्मल सिलाई करनी है आपने, टाइट सिलाई नहीं करनी है। ऊपर तक हम इसको ऐसे सिल लेंगे। सिलते समय आपने ये ध्यान देना है कि नीचे का पार्ट इसमें ना सिल पाए, बस ये दोनों पार्ट ही हमने इस इधर का इधर सिलना है।
ये देखिए इधर भी अब हम इतना पूरा सिल लेते हैं। सिंपल से आपने सिलाई करनी, सिलाई आपने टाइट नहीं करनी है, इतना ध्यान दीजिएगा फ्रेंड्स। बनाने में बहुत ही इजी है। अगर आप लोग नए हैं तो मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और पुरानी वीडियो में जाके देख सकते हैं, मैंने बहुत ही खूबसूरत सूरत baby cap बताया हुआ है और सभी बिगनर्स के लिए, यानी जो सीख रही हैं उनके लिए है, क्योंकि बिल्कुल सिंपल तरीके से मैं आप लोग को कैप बनाना बताती हूँ। तो चलिए अब मैं इस साइड का भी सिल लेते हैं। ये देखिए फंसना नहीं चाहिए। इस पार्ट को सिलने के बाद देखिए तिकोना, फिर ये नीचे से दोनों पार्ट को हमने सिलना है। ये देखिए ऐसे सिल के फिर ये दोनों पार्ट सिलना है हमने। इधर भी हमने ऐसे, और फंसना नहीं चाहिए फ्रेंड्स। तो चलिए इधर से भी हम सिल लेते हैं पूरा, सिल के फिर आप लोग को दिखाते हैं। देखिए फ्रेंड्स हमने इसकी सिलाई करके इसको हमने सीधा कर लिया। ये देखिए सीधा करने के बाद ये कुछ ऐसे आएगा, ये बैक साइड हमारा रहेगा। बिल्कुल सिंपल है, इसको सभी लोग बना सकते हैं। फ्रंट साइड हम आ गए हैं, तो फ्रंट साइड हमने क्या करना है फ्रेंड्स, देखिए आप चाहें तो यहाँ पे ऐसे फोल्ड करके यहाँ पे कोई सौ बटन लगा के सिंपल रख सकते हैं इस कैप को, लेकिन मैं इसको कैट का लुक दूंगी, कैट वाला कैप बनाऊंगी। तो यहाँ पे मैं इसका फेस बनाऊंगी। इसके लिए फ्रेंड्स हमने ब्लैक कलर का ऊन लेना है, क्रोशिया लेना है और यहाँ पे सबसे पहले हम आँख बनाएंगे बिल्ली की। तो बिल्ली की आइज़ बनाने के लिए हमने देखिए ऐसे फिंगर पे फोल्ड करना है। ये देखिए ऐसे धागे को रिंग एक बनाएंगे हम और इसके अंदर से हमने धागे को निकालना है। ये देखिए धागे को निकाल के और फिर हम यहाँ पे एक चैन ले लेंगे ऐसे। ये देखिए चैन लेने के बाद फ्रेंड्स हमने क्या करना है, एक हम देखिए ये फंस गया था, यहाँ पे देखिए हमने एक ऐसे ऊपर चैन लिया यानी फंदा लिया, फिर इस लूप में हम डालेंगे। यहाँ पे हमारे तीन फंदे हो गए, तीनों फंदों में से एक बार में ही हम निकाल देंगे। ये देखिए तो ऐसे हमने छः बार बनाना है फ्रेंड्स। फिर से देखिए इसके ऊपर एक हमने ऐसे फंदे लिए, फिर लूप के अंदर से एक फंदे लेंगे, तो यहाँ पे हमारे तीन हो गए। तीनों चैन में से एक ही बार में हम सिंगल ट्रिपल क्रोशिया बना रहे हैं, तो ये हमने छः बार बनाना है। तो ये तीन हो गया, चार और ये पाँच और ये फ्रेंड छः बन गए हमारे। छः बनने के बाद हमने नीचे वाला धागा जो था लूप वाला उसको खींच देंगे तो ये एकदम बंद हो जाएगा। अब लास्ट में हम ले जाके स्लिप स्टिच के थ्रू जोड़ लेंगे। स्लिप स्टिच मतलब फ्रेंड्स उसके चैन में डाल के सिंपल सा हमने ये दोनों चैन से ऐसे निकाल देना है बस। ये देखिए हमारी एक गोल बटन सी बन गई है। तो ऐसे ही आपने दो आइज़ बना लेनी है। तो यहाँ पे हमने दो आइज़ देखिए बना ली है, एक पहले की बनाई थी, एक आप लोग को बनाना बताया मैंने। अब आपने इसको सेंटर में अपने हिसाब से दोनों आइज़ को देखिए मैंने धागे बड़े कट किए हैं, तो दोनों को हम सुई में लगा के फिर यहाँ पे दोनों आइज़ को हम लगाएंगे। ध्यान दीजिएगा आपने आँख को कैसे लगाना है, साइड साइड में बीच में जगह होनी चाहिए और एकदम बराबर में लगी रहे। और इसको हम फोल्ड करके इसको हम फोल्ड कर देंगे नीचे से। तो चलिए पहले हम आइज़ को जोड़ लिए यहाँ पे देखिए आपने भी ऐसे बराबर में जोड़ लेना है। अब यहाँ पे हम नोज बनाएंगे। तो सेंटर में हमने यहाँ पे नोज बनाना है वी शेप में। इसके लिए सुई में हमने ब्लैक कलर का ऊन डाला है, काले रंग का। यहाँ पे देखिए हमने सेंटर में बनाना है वी शेप में, डबल धागे से हम बनाएंगे। धागा हमने सिंगल लिया है लेकिन दो बार हम उसको बनाएंगे तब सही से बनेगा। ये देखिए तिरछा ले जाके फिर जैसे वी बनता है ऐसे ही आपने बनाना है। फिर इसको हम ऐसे नीचे लाएंगे। ये देखिए हमने डबल इसको बना लिया है, दो दो बार डाल के ऐसे सेम उसी जगह में, तो ये हमारा डबल। अब हमने इसकी मूछें बनानी है फ्रेंड्स। इसके लिए हमने क्या करना है, इसको फोल्ड कर देना है और फोल्ड करने के बाद आधा आधा पार्ट में इस पे भी बनेगा। सिर्फ हमने इसको फोल्ड किया है, टक नहीं किया है। अभी हम जब बनाएंगे मूछें तो अपने आप ये टक हो जाएगी। तो काले धागे से हमने इसकी मूछें भी बनानी है। देखिए तिरछा देखिए हमने धागे लिए। अब इसको हमने थोड़ा ये देखिए, आपने इसको एकदम स्ट्रेट नहीं करना, थोड़ा सा तिरछा एक दो फंदे नीचे ले जाके फिर इसको बनाना है। इसको भी हम डबल डबल करके बनाएंगे। तो यहाँ पे देखिए हमने दो बार ऊपर बनाया, फिर बीच में हमने जो बनाया उसको हमने थोड़ा सा छोटा और नीचे वाला सेम, नीचे वाला और ऊपर वाला सेम बराबर बनाना है और सेंटर वाला थोड़ा सा छोटा रहेगा। तो सेम इतना ही बड़ा हम इधर भी बना लेंगे। तो देखिए कैसे हम बनाएंगे, थोड़ा सा तिरछा ले जाके आपने तीन से चार इंच लंबाई पे इसको बना लेना है। सेम जैसे जितना बड़ा मैंने इस साइड बनाया उतना बड़ा इस साइड भी बनाना है हमने। ये देखिए ऐसे बनाया। फिर हमने क्या करना है फ्रेंड्स, अब देखिए सेंटर में थोड़ा सा इससे छोटा बनाना है हमने। तो इसके लिए हमने क्या करना है, देखिए दो तीन फंदे हमने छोटा कर देना है, मतलब उससे छोटा हो जाएगा। बीच वाला हमने देखिए छोटा रखा, अब यहाँ पे भी हमने इसको दो बार बना लेना है, मतलब एक ही लाइन में हमने दो बार ये ऊन को डाल के निकाल लेना है। अब देखिए नीचे हमने क्या करना है फ्रेंड्स, जैसे हमने ऊपर वाला बनाया है उतना बड़ा हमने नीचे वाले भी बनाने हैं। उसी के बराबर देखिए एकदम हमने नीचे भी बना लेना है। ये देखिए यहाँ पे भी हमने दो बार बना लेना है फ्रेंड्स। जी पीछे की साइड से हमने धागे को कट करना है। आपने जब भी इसको बनाए तो ज़्यादा टाइट ना खींचे, नॉर्मली बनाएं। ये देखिए हमने कट कर लिया, इसकी फिनिशिंग कितनी खूबसूरत आई है फ्रेंड्स। तो आप लोग ज़रूर ट्राई करें। ये देखिए न्यू बॉर्न बेबी से लेके वन ईयर के लिए मैंने बनाया, काफ़ी स्ट्रेचेबल भी है, आप इससे बड़ा भी बना सकते हैं, बहुत ही प्यारा लगेगा, कितना सिंपल है। आप लोग कमेंट करके ज़रूर बताएं आज की कैप आप लोग को कैसी लगी फ्रेंड्स। सिर्फ ये तीस से पैंतीस ग्राम ऊन में बनी हुई है, बहुत इजी है, बहुत ही जल्दी बनने वाला है। आप इसे आधे घंटे या एक घंटे में बना सकते हैं। देखिए कितनी खूबसूरत। तो फ्रेंड्स वीडियो को आप लोग ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें, नए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। ये देखिए तो ये पूरा बनने के बाद आप लोग का ऐसे आएगा। सिंपल भी आप लोग बना सकते हैं या ऐसे, लेकिन ऐसे आप लोग बनाएंगे तो बहुत ही प्यारा ये लुक में आएगा।